Hello everyone, welcome back to my channel aspirants Udaan. So आज की जो वीडियो रहेगी ये बीएड से रिलेटेड रहेगी। सो वीडियो पर आने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया, हमारे चैनल को subscribe करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। सो बात करते हैं आज की वीडियो की। जैसे कि आपको पता ही है कि जो ये जो था यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ये बीएड की counselling का जो schedule था इसको रिवाइज्ड किया गया है। ये पुराना schedule है और इसको अब रिवाइज़ करके जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर जो था इकतीस नौ एक तारीख तक जो था और पाँच तारीख को 3rdcounselling थी, जबकि आज जो है साउंड सेकंड counselling की जो राउंड टू की counselling है उसकी जो है यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है आज होगी। ठीक है, तो आज आपको कॉलेज जाकर जो है एडमिशन लेनी पड़ेगी। सो ये पुरानी थी और आपको पता मौसम वगैरह ख़राब था, उसकी वजह से जो था बीएड की जो counselling का schedule था वो रिवाइज्ड किया गया था। आते हैं अपनी जो नई हमारी लिस्ट है उस पर। यहाँ पर ये जो है हमारी ये नई लिस्ट है, सेकेंड राउंड की counselling आप देख रहे होंगे यहाँ पर। आज जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी कॉलेज जाकर, जिसमें जो कि पाँच से सात तारीख तक, मतलब तीन दो पाँच छः और सात, तीन दिन का टाइम है आपके पास एडमिशन लेने के लिए। सो आज जाकर जो है आप उसके बाद जो है डेट नहीं मिलेगी और फीस सबमिट भी आपको इन तीन दिनों के अंदर ही करवानी पड़ेगी। सो जिसने भी एडमिशन लेनी है वो जाकर जो है अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो भी आपके अलॉटमेंट लेटर में लिखे हैं, अलॉटमेंट लेटर जो आपने ले जाना मत भूलना, उसमें जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं सब कुछ मेंशन किया हुआ है, तो आपको वो लेकर जो है वो कॉलेज जाना है और then आपकी एडमिशन होगी। और जो फीस है वो पाँच हज़ार गवर्नमेंट के लिए और जो हमारी बाकी प्राइवेट है वो कॉलेज के अकॉर्डिंग जो भी होगी वो कॉलेज के अकॉर्डिंग रहेगी। सो बात करते हैं कि एडमिशन कौन ले कौन नहीं ले, इतने मार्क्स वाले लें। तो देखो ये है कि अभी आप देखना पिछले आपने फर्स्ट लिस्ट तो चेक कर ही ली होगी कि किस कॉलेज में कितनी कितनी वैकेंसी बची हुई है। तो इतना ध्यान रखना कि अभी भी जो हमारे अगर गवर्नमेंट की बात करते हैं तो मैक्सिमम जो है धर्मशाला में बात करते हैं, HPU की तो छोड़ ही दो, HPU तो नाइन्टी फाइव से ऊपर ही रखो और कैटेगरी वगैरह होगी तब जाके भी यहाँ आपके नाइन्टी तक आएंगे। और अगर धर्मशाला की बात करते हैं तो एटी नाइन या नाइन्टी प्लस ही अभी भी धर्मशाला पर जो है एडमिशन हो रही है। सो आप देख लो जिसके जो एटी से ऊपर एटी फाइव से कम मार्क्स है वो तो भी चुपचाप करके भी अपना प्राइवेट जो भी आपको लेना है वो ले लो। और ऐसा ना हो कि अभी आप जो मिले हैं आपको कॉलेज आप उसको भी छोड़ दो और then आपको नेक्स्ट टाइम जो है अगली counselling में क्या पता उस कॉलेज की जो है सीट फिल हो जाए और आप एडमिशन ना ले सको। सो जिसने भी अभी एडमिशन लेनी है वो एडमिशन ले ले और बाकी जो एटी से पीछे हैं वो तो मतलब प्राइवेट ही उनको मिल जाएगा। और बाकी क्वेश्चन था बच्चों का कि सिक्सटी फाइव सिक्सटी एट इनको एडमिशन मिलेगी, तो हाँ आपको एडमिशन मिल जाएगी। और जो फिफ्टी थ्री या उससे जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया है वो mopupround, mopupround में नहीं, सॉरी openround होता है, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, जहाँ पे वैकेंसी बची होगी फिर उसके अकॉर्डिंग आपको सीट्स मिल जाएगी वहाँ पर।
और यहाँ पर आप देख रहे होंगे सेकंड schedule तो मैंने आपको बता दिया। बाकी हम यहाँ पे थर्ड counselling की बात करते हैं। थर्ड राउंड जो है नौ तारीख को जो है आपकी जो एच पी यू की वेबसाइट है उस पर आपकी वैकेंसी रिपोर्ट जो भी लिस्ट होगी किस कॉलेज में कितने कितनी सीट्स हैं वो सारी जो है आपकी यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर इन्होंने कहा है कि 12 से 14 तक जो है आपको पाँच कॉलेज के लिए अगेन प्रेफरेंस देनी होगी। 17 को आपका कॉलेज जो अलॉट होगा। उसके बाद 19 टू 21 कॉलेज जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी एंड फीस सबमिशन होगी वो आपको वहाँ पर जाकर सबमिट करवानी है। अब बात करते हैं openround, ये सब openround वगैरह चलते रहेंगे। अब बात करते हैं कि क्लासेस कब से स्टार्ट होगी। सो आप यहाँ पे देख सकते हो ट्वेंटी वन तो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह फीस सबमिट होगी। देन उसके बाद जो है फिर से अगेन सीट्स बचेगी, then mopupround और लास्ट में होगा हमारा openround. तो मतलब ट्वेंटी वन तक तो ट्वेंटी फाइव तक जो है ये हो, होता रहेगा। अगर आपकी थर्ड counselling के बाद ही आपके कॉलेज की सीट्स फिल हो गई तो आपकी क्लासेस जो है लगना स्टार्ट हो जाएगी। तो मतलब अक्टूबर मंथ तो आप ऐसा रखो फर्स्ट अक्टूबर से तो आपकी रेगुलर क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। उसके पहले भी जिस कॉलेज में अगर हो जाती है फिल तो क्या पता कॉलेज वाले, क्योंकि कई बार होता है कि कई कॉलेज वाले जो है क्लासेस बुलाना स्टार्ट कर देते हैं। सो ऐसे एक अक्टूबर से रखो कि आपकी जो रेगुलर क्लासेस है वो स्टार्ट हो जाएगी। सो कुछ और आपको पूछना है आप कमेंट कर सकते हो, हम आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई देंगे। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए थैंक यू.